Hello learners, welcome to exam preparation. आज के वीडियो में हम बात करेंगे regula falsi या false position method भी बोलते हैं इसे। सो, इसके बारे में बात करेंगे। काफ़ी रिक्वेस्ट आ रही थी इसके लिए कि secant method और regula falsi में क्या डिफरेंस होता है और बहुत कंफ्यूजन रहती है स्टूडेंट्स को इसमें। सो, आइए बात करते हैं। जो आपका regula falsi method है, ठीक है, उसका फॉर्मूला और secant method का फॉर्मूला थोड़ा सा डिफरेंस होता है, इसीलिए लोग इसमें कंफ्यूज होते हैं। सेकंड is regula falsi का ही एडवांस वर्जन आपका एडवांस मेथड है आपका secant method, ठीक है। कभी-कभी आपको क्वेश्चन पेपर में इन दोनों में से चॉइस भी दी होती है कि आपको एक क्वेश्चन या इक्वेशन दे दी होती है, तो उसमें चॉइस होती है कि आप इससे regula falsi method से करिए या फिर आप secant method से करिए। सो, मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप secant method से इसको कीजिएगा, ये क्योंकि secant method आपका फास्ट मेथड होता है, उसमें थोड़ी सी कैलकुलेशन भी आपकी कम रहती है। सो, ये आपका फाइव टू सिक्स मार्क्स का अप्रॉक्स क्वेश्चन आता है। सो, आइए इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले आपका बेसिक स्टेप वही रहेगा कि जो इक्वेशन आपको दी हुई है आपको उसको फंक्शन लेट कर लेना है। सो, आप इस इक्वेशन को x cube plus x minus one को फंक्शन लेट कर लेंगे। इसमें आपको वैल्यूज दी हुई है कि आपको ज़ीरो और वन वैल्यू के बीच में ही आपके पॉइंट्स निकालने हैं, ठीक है। पॉइंट दिया हुआ है नियर इक्वल्स टू वन, ठीक है। सो आप इसमें जब ज़ीरो पुट करेंगे फंक्शन में तो आपकी नेगेटिव वैल्यू आ जाएगी माइनस वन। जब आप फंक्शन में वन पुट करेंगे पॉजिटिव वैल्यू देगा ये आपको वन, ठीक है। नेक्स्ट आपको इसका सबसे पहले फॉर्मूला पता होना चाहिए क्योंकि सभी क्वेश्चंस ऑलमोस्ट फॉर्मूला बेस्ड होते हैं। सो इसका फॉर्मूला देखते हैं। वही है, आपको जो नेगेटिव वैल्यू होगी उसको एक्स ज़ीरो लेना है और जो पॉजिटिव वैल्यू आपकी होगी उसको एक्स वन लेना है। एक्स ज़ीरो का फंक्शन माइनस वन हो जाएगा, एक्स वन का फंक्शन इज़ वन। इसका फॉर्मूला देखते हैं हम, x two equals to x two means next value. जैसे हम उसमें एन प्लस वन करते थे ना, एक्स फॉर्मूला में सीकेंट में एन प्लस वन करते थे, यहाँ हमने डायरेक्ट लिख दिया है, ठीक है। सो ये हो जाएगा x zero x naught minus, अंदर आपका क्या होगा x one minus x zero Upon function of x one minus function of x zero multiply by function of x zero. ठीक है, पहले आपको एक्स ज़ीरो माइनस करना है, देन लास्ट में आपको फंक्शन ऑफ एक्स ज़ीरो से मल्टीप्लाई कर देना है। ठीक है, सो आपका ये फॉर्मूला है यहाँ पे। secantmethod का आपको फॉर्मूला पता है। secantmethod में आपका फॉर्मूला होता है कि आपको फंक्शंस से इंटू करना होता है, मल्टीप्लाई करना होता है जो भी आपकी वैल्यूज़ होती है, उसके बाद आपको नीचे माइनस करना होता है। ठीक है, यहाँ पे थोड़ा सा अलग है इसका फॉर्मूला। सो नेक्स्ट जो स्टेप होगा वही सेम स्टेप होगा, आपको रूट्स निकालने हैं ज़ीरो और वन के बीच में। ज़ीरो आपका एक्स ज़ीरो है, ठीक है, और वन आपका एक्स वन है। ठीक है, सो एक्स ज़ीरो की वैल्यू आपकी ज़ीरो है क्योंकि आपने फंक्शन में ज़ीरो पुट किया था, सो इसलिए आपकी वैल्यू एक्स ज़ीरो है। देन एक्स ज़ीरो का आपका जो फंक्शन है वो है माइनस वन, जो आपने फंक्शन में वैल्यू डाल के निकाला था वैल्यू, वो आपकी माइनस वन थी। इसके बाद आप एक्स वन निकालें, एक्स वन आपकी वैल्यू डालेंगे, एक्स वन वन वैल्यू है और जो उसका फंक्शन है वो भी आपका वन ही था। उसके बाद आप फॉर्मूला में पुट करेंगे। मैं एक बार फिर से फॉर्मूला लिख देती हूँ ताकि आपको याद हो जाए। सो एक्स टू हमारे यहाँ पे नेक्स्ट वैल्यू है, मैं बार बार कह रही हूँ एक्स टू नेक्स्ट वैल्यू है। हम आगे आने वाले इटरेशंस में भी एक्स टू ही लिखेंगे, या आप एक्स थ्री एक्स फोर भी लिख सकते हैं, कोई इशू नहीं है। बट ये है कि अगर आपकी वैल्यूज़ नेगेटिव आती है तो आप ज़ीरो से रिप्लेस कर देंगे, अगर पॉजिटिव आएगी तो वन से रिप्लेस कर देंगे। ठीक है, वैल्यूज़ पुट करते हैं। एक्स ज़ीरो की वैल्यू ज़ीरो, ठीक है, वन, एक्स वन की वैल्यू माइनस एक्स ज़ीरो की value zero upon function of x one is one minus function of x zero is minus one multiply function of x zero value is minus one. आप जब इसको सॉल्व करेंगे तो zero minus one by two, one by two multiply minus one, so आपका जो एक्स टू है वो ज़ीरो पॉइंट फाइव वैल्यू देगा। ठीक है, ये वैल्यू आपकी नेगेटिव वैल्यू होगी। ठीक है, एक्स टू की वैल्यू आपकी नेगेटिव आई है, उसके बाद आपको ये ज़ीरो पॉइंट फाइव को फंक्शन में पुट करना है। यहाँ पे आपका मैटर नहीं करता कि आपकी वैल्यू पॉजिटिव आ रही है नेगेटिव आ रही है, वैल्यू ये करेगा कि फंक्शन की वैल्यू आपकी क्या आ रही है। ठीक है, फंक्शन की वैल्यू इज़ इम्पॉर्टेंट. सो जब हम इसको फंक्शन में डालेंगे ज़ीरो पॉइंट फाइव को तो ये नेगेटिव वैल्यू देगा आपको।
zero point three seven five. Negative value है आपकी ज़ीरो पॉइंट थ्री सेवन फाइव। यहाँ पे देखिए एक्स टू की वैल्यू नेगेटिव आई है तो हम रिप्लेस करेंगे वैल्यू एक्स ज़ीरो की, ठीक है। एक्स ज़ीरो की वैल्यू हम रिप्लेस करेंगे क्योंकि फंक्शन में ज़ीरो पॉइंट फाइव मतलब एक्स टू की वैल्यू नेगेटिव आई है। सो, जो आपके न्यू रूट्स होंगे वो होंगे roots lies between zero point five and one. अब फिर से वही स्टेप रिपीट करना है, आपको एक्स ज़ीरो लेना है और एक्स वन लेना है। X zero is zero point five, x one is one, function of x zero is minus zero point three seven five, ठीक है। And next function of x one value is one. X one value, function of x one value is one. इसको फिर से फॉर्मूला में पुट कीजिए। फॉर्मूला आपका था x zero is zero point five minus x one minus x zero is one minus minus zero point five upon function of x one is one and function of x zero is minus x zero is function of x zero is minus zero point three seven five and multiply by function of x zero is minus zero point three seven. जब आप इस वैल्यू को सॉल्व करेंगे तो आपकी एक्स थ्री की वैल्यू आएगी जो कि पॉजिटिव है ज़ीरो पॉइंट सिक्स थ्री सिक्स फोर। अब इसको आप फंक्शन में पुट करेंगे। Function is x cube plus x minus one is equals to zero. So जब आप इसको फंक्शन में पुट करेंगे ज़ीरो पॉइंट सिक्स थ्री सिक्स फोर को, तो आपकी value zero point six three six four cube plus zero point six three six four minus one is equals to function of x three की वैल्यू आपकी आ जाएगी negative minus zero point zero point one zero five nine.
आपकी जो फंक्शन ऑफ एक्स थ्री की वैल्यू है वो है minus zero point one zero five nine. ये आपको हाईलाइट करना इसलिए ज़रूरी है ताकि आपको फिर वैल्यूज़ ढूंढनी ना पड़े, क्योंकि काफ़ी लेंथी क्वेश्चंस हो जाते हैं। तो एग्ज़ाम में भी प्लीज़ आप इसे हाईलाइट कीजिएगा। एंड रेगुलेटर कंपलसरी है ले जाना, उसके बिना कोई वैल्यू नहीं है आपकी एग्ज़ाम देने की, ठीक है। Next, now roots lies between zero point six three six four and one. Okay, so x zero आपका फिर से रिप्लेस हो जाएगा, सॉरी एक्स थ्री फिर से रिप्लेस हो जाएगा एक्स ज़ीरो के साथ। तो यहाँ पे एक्स ज़ीरो की वैल्यू आपकी हो जाएगी zero point six three six four and function of x zero is minus zero point one zero five nine and x one की value is one, function of x one is equals to one. So आप इसको फॉर्मूला में पुट करेंगे। आई होप आपको फॉर्मूला लर्न हो गया होगा अभी तक। सो, एक बार फिर से बता देती हूँ, यहाँ पे एक्स ज़ीरो की value is zero point six three six four minus जो ब्रैकेट में है वो है आपका x one minus x zero is one minus zero point six three six four. ये आपकी एक्स वन में से एक्स ज़ीरो वैल्यू माइनस हो रही है ऊपर, minus function of x one is one and function of x zero is minus zero point one zero five nine into function of x zero is minus zero point one zero five nine. So आपकी इसको सॉल्व करने के बाद वैल्यू आएगी एक्स फोर। एक्स फोर की जब आपकी वैल्यू आएगी तो वो होगी आपकी पॉजिटिव, जो कि होगी zero point zero point six seven one two. So ये आपकी वैल्यू निकल गई है एक्स फोर की, जो कि आपकी पॉजिटिव वैल्यू है। अब आप इस वैल्यू को फंक्शन में पुट करेंगे। ये आपको तब तक करना है, इस क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है परफॉर्म फोर इटरेशन, फोर इटरेशन तक आपको परफॉर्म करना है। किसी किसी क्वेश्चन में दिया होता है कि आपको फोर डेसिमल तक वैल्यूज़ मैच करानी है, ठीक है। तो ये दो तरीके की कंडीशंस भी होती हैं इसमें। सो जब आप वैल्यू पुट करेंगे एक्स फोर की फंक्शन में तो आपका फंक्शन ऑफ एक्स फोर की वैल्यू आएगी, वो आपकी वैल्यू होगी negative value function of x four. So ये हो जाएगी minus zero point zero two six four. ये आपकी फंक्शन की वैल्यू नेगेटिव है तो ये फिर से आपकी ज़ीरो की वैल्यू को रिप्लेस कर देगी, एक्स ज़ीरो की वैल्यू जो थी उसे आपकी रिप्लेस कर देंगी। फिर इसके बाद आप निकालेंगे लास्ट इटरेशन, इटरेशन नंबर फोर, जिसके लिए now roots lies between zero point, अब नेक्स्ट इटरेशन के लिए जो आपके रूट लाई करेंगे वो zero point seven one two and one के बीच में आपके रूट्स लाई करेंगे। तो एक्स ज़ीरो की वैल्यू आपकी चेंज हो जाएगी, जो कि हो जाएगी zero point six seven one two. Function of x zero is minus zero point zero two six four, x one की जो आपकी वैल्यू है वो वन है, function of x one is one. इसके बाद आपको वही स्टेप फॉर्मूला वाला अप्लाई करना है। फॉर्मूला मैं लिख देती हूँ एक और बार, x naught minus x one minus x naught upon function of x one minus function of x naught into function of x naught. So ये आपका फॉर्मूला है। अब आपको वैल्यू पुट करनी है। एक्स ज़ीरो की वैल्यू है zero point six seven one two. Next आपको एक्स वन की वैल्यू है one minus x zero is zero point six seven one two, function of x one is one minus function of x zero is minus zero point zero two six four into function of x zero is minus zero point zero two six four, और ये आपकी वैल्यू निकल जाएगी एक्स फाइव की। सो, इसके बाद आपको निकालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपकी इटरेशन यहाँ पे कंप्लीट होती है। सो आई होप आपको सीकेंट और regula falsi और false position method में डिफरेंस समझ आ गया होगा। आई होप आपकी कंफ्यूजन दूर हो गई होगी। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे रिग्रेशन पे और आपका बाइनोमियल Probability के बारे में। ये आपकी रिक्वेस्ट आई है किसी स्टूडेंट की। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आपको मेरी वीडियोस वैल्यूबल लगती है लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। Thank you so much for watching.